दोस्तों अगर आपने साल 2014 का सूपर हिट सीरियल तू मेरा हीरो देखा होगा तो आप सीरियल में पक्षी की भूमिका निभा कर दर्शकों को अपना दीवाना बनाने वाली अभिनेतरी को तो जानते होंगे जिन्होंने अपने इस किरदार से दर्शकों का कूम मनुरंजन किय और आज भी दर्शकों के बीच अपने सीरियल के लिए काफी जानी जाती हैं जिन्होंने इस सीरियल में अपने शांदार एक्टिंग, एक्स्प्रेशन और डायलोग बाजी से सबको अपना दीवाना बना दिया था लेकिन दोस्तों इस सीरियल को प्रसारित हुए आज आठ साल हो चुके हैं, और भीते इन आठ सालों में क्या आप जानते हैं कि तू मेरा हीरो सीरियल में पक्शी की भूमे का निभा कर दर्शकों के दिलो पर राज करने वाली ये अभिनेतरी, आज कहां है, क्या करती हैं और कैसी दिख्ती है, आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको पक्षी का किरदार निभाने वाली इस अभिनेत्री के आज के भारे में ही बताने वाले हैं तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंतक और वीडियो को लाइक करना ना भूले तू मेरा हीरो सीरियल में पक्षी की भूमिका निभा कर सभी के दिलों पर राज करने व और इन्होंने अपने कॉलेज की पढ़ाई के साथ ही मॉडलिंग शुरू कर दी थी और ऐसे ही इन्होंने मॉडलिंग करने के साथ साथ आक्टिंग इंस्टिट्यूट को भी जॉइन कर लिया और फिर आक्टिंग सीखने के बाद इन्होंने कई महीनों तक ऑडिशन्स दिये और कई सारे ओडिशन देने के बाद इन्हें पहली बार साल 2011 में सोनी टीवी का पॉपलर सीरियल बड़े अच्छे लगते हैं में काम करने का मौका मिला जिसमें उन्होंने पीहु कपूर शेरगिल की भूमिका निभाई थी और इसमें उन्हें दर्शकों ने काफी जादा पस प्रशा कर टीवी इंडस्ट्री में अपनी पहचान बना ली और ये काफी जादा फेमस हो गई थी जिसके बाद इन्होंने जासूस दीदी सीरियल में काम किया और फिर तुम बिन्टू और बजार जैसी फिल्मों में भी काम करने का मौका मिला जिसमें ये काफी जादा कर ली है और अब पहले से काफी जादा बदल चुकी है जहां सोनिया तू मेरा हीरो सीरियल में एक चुलबली और नटकट अंदाज में क्यूट और प्यारी सी लड़की के किरदार में नजर आई थी जिसमें इनकी खूब सूरत अदाओं और नटकट अंदाज को दर्शकों ने खूब पसंद किया था तो वही अब ये पहले से काफी जादा शान्त और खूब सूरत हो गई है और पहले से काफी जादा स्टालिज भी हो गई है जहां ये सीरियल में सिंपल ड्रेस में नजर आई थी तो वही अब ये खूब स्टालिज ड्रेस भी कैरी करती है और उस पिछले धाई तीन सालों से आक्टिंग की दूर हैं तो दोस्तों आपका क्या कहना है सोनिया बलानी के इन बदले हुए रूप के बारे में जानकर आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले